साल 2023 की पहली क्वार्टर यानी कि 1 जनवरी 2023 से 31 मार्च 2023 के लिए Post office की जितनी भी Small Saving Schemes है उनकी interest rate की घोषणा अभी हो चुकी है। आज की वीडियो में मैं इसी के बारे में आपको सारी की सारी जानकारी देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज के वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। Post office small saving schemes interest rate from January to March 2023। यहाँ पर सबसे पहले है स्कीम नेम, उसके बाद है लास्ट क्वार्टर की interest rate, उसके बाद है नई क्वार्टर की interest rate यानी कि January to March 2023 के लिए जो अभी नई interest rate की घोषणा हुई है वो, और उसके बाद है जो चेंजेस हुए हैं interest rate पे from last quarter to current quarter, उसके बारे में मैंने आपको इस चार्ट के थ्रू दिखाने की कोशिश की है। सबसे पहली स्कीम है saving deposit account post office की। यहाँ पर कुछ भी बदलाव नहीं किया गया है interest rate में, पहले भी चार परसेंट मिला करती थी और अभी January to March 2023 चार परसेंट ही मिला करेगी। उसके बाद आ जाती है Post office की टर्म डिपॉजिट, एक सालों वाली टर्म डिपॉजिट मतलब फिक्स डिपॉजिट, एक सालों वाली जो फिक्स डिपॉजिट है लास्ट क्वार्टर में interest rate मिला करती थी five point five zero percent और अभी यहाँ पर one point one zero percent की बढ़ोतरी की गई है और अभी जो नई interest rate है वो मिलेगी six point six zero percent. फिर है टर्म डिपॉजिट दो सालों वाली five point seven zero percent last quarter की interest rate थी और अभी जो नई interest rate है वो है six point eight zero percent और यहाँ पर भी interest rate पे one point one zero percent की बढ़ोतरी कर दी गई है। टर्म डिपॉजिट तीन सालों वाली five point eight zero percent last quarter में interest rate थी और अभी जो नई interest rate घोषणा हुई है वो है six point nine zero percent और यहाँ पर भी one point one zero percent की बढ़ोतरी की गई है। लास्ट टर्म डिपॉजिट है पाँच सालों वाली six point seven zero percent last quarter में interest rate थी और अभी यहाँ पर पॉइंट थ्री जीरो परसेंट की बढ़ोतरी करते हुए सेवन परसेंट interest rate घोषणा की गई है। मतलब January to March 2023 के बीच में अगर हम यहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं टर्म डिपॉजिट पाँच सालों वाली तो सेवन परसेंट interest rate अभी हमें मिला करेगी। फिर आ जाती है Post office की रेकरिंग डिपॉजिट। Post office में सिर्फ एक ही रेकरिंग डिपॉजिट होती है पाँच सालों वाली, लास्ट क्वार्टर में interest rate थी five point eight zero percent और अभी भी five point eight zero percent ही रखा गया है, इस पर कुछ भी बदलाव नहीं किया गया है। Post office की सबसे popular scheme M I S, post office monthly income scheme six point seven zero percent last quarter की interest rate थी और अभी मिलेगी seven point one zero percent, point four zero percent की यहाँ पर बढ़ोतरी की गई है। फिर आ जाती है Post office की एक्सक्लूसिव स्कीम NSC यानी कि national saving certificate, six point eight zero percent last quarter की interest rate थी और अभी यहाँ पर पॉइंट टू जीरो परसेंट की बढ़ोतरी करते हुए सेवन परसेंट interest rate घोषणा की गई है। उसके बाद आ जाती है पब्लिक प्रोविडेंट फंड यानी कि PPF account जो हम Post office या फिर बैंक में जाकर खोल सकते हैं। ये एक गवर्नमेंट स्कीम है। Seven point one zero percent last quarter की interest rate थी और अभी यहाँ पर कुछ भी बदलाव नहीं किया गया है, सेवन पॉइंट वन जीरो परसेंट ही रखा गया है PPF की interest rate. Sukanya Samriddhi Yojana जो हम अपनी बच्चियों के लिए खोल सकते हैं, seven point six zero percent last quarter की interest rate थी और अभी यहाँ पर कुछ भी नहीं बदलाव किया गया है, सेवन पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट इस क्वार्टर में भी interest rate रखा गया है Sukanya Samriddhi Yojna में।
उसके बाद आ जाती है senior citizen saving scheme, exclusive scheme only for senior citizen. 7.60% last quarter की interest rate थी और अभी जो नई interest rate है वो है 8% यानी कि 8%, और यहाँ पर 0.40% की बढ़ोतरी की गई है। मतलब सीनियर सिटीजन की यहाँ पर बल्ले बल्ले हो गई है, 8% interest rate दिया जा रहा है। एक ऐसी स्कीम जहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सिक्योरिटी भी प्रोवाइड किया होता है और जो एक काफ़ी बेहतरीन स्कीम है सीनियर सिटीजन के लिए। और जो लास्ट स्कीम है वो है किसान विकास पत्र, एक एक्सक्लूसिव स्कीम जो Post office पर जाकर ही हम खोल सकते हैं। लास्ट क्वार्टर की interest rate थी 7%, यहाँ पर 0.20% की बढ़ोतरी करते हुए 7.20% अभी interest rate दिया जा रहा है किसान विकास पत्र में। तो ये है वो Post office की Small Saving Schemes की interest rate जो साल 2023 की पहली क्वार्टर यानी कि फ्रॉम January to March अभी आपको मिला करेगी अगर आप Post office पर जाकर इन स्कीम में से किसी भी स्कीम्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.